आप सब कैसे हैं दोस्तों आप सभी फ्रेंट्स को तए दिल से शुक्रियादा करता हूं कि दोस्तों आज तक आपने बहुत प्यार दिया और आगे भी इसी तरीकी का आश्तिरवाद और प्यार बनाए रखिएगा मेरे साथ मेरे स्टुडेंट है क्या नाम है अपका अरुन क कितने डेज हो गया अरुन जी आपको आज सेवन डेज हो गया इससे पहले कभी आपने कार चलाई थी नहीं चलाई है तो दोस्तों देखिएगा सेवन डेज हो चुका है और अरुन कैसे कार चलाते हैं किन-किन चीजों में अभी इनकी दिक्कते आ रही है कौन-कौन सी किया लेफ्ट वाला युकिंग ग्लास किया ठीक है अभी कैसे कार स्टार्ट करेंगे आप अभी हम गारी को नूटल में करेंगे ओके फिर गारी ऑन करेंगे हां ओन करिये हो गई हो गई हां फॉस्ट गेर डालिये अब आप अब आप अब राइट का सिगनल देंगे ताकि पीछे वाले आने वाले लोगों को यह कंफर्म हो जाए कि यह गाड़ी वापस रोड पर आ रही है ठीक है तो दिरी दिरे ख्लाच होड़ेंगे गाड़ी दिरी दिरे मूब करनी श्टार्ट हो जाएगी बिना एक् काड़ लो क्योंकि काफी सारे लोग बैठे हुए रोड पर गड़ वैरी गड़ फरस्ट गेर की स्पीड कितनी होती कितने से कितने तक आप चला सकते हो जी रो टू टू टैन ओके अभी आपकी गाड़ी कम से कम पचास मिटर आगे आगई तो अब आप पूरा क्लच को रिल जाएं लेफ्ट लाके पीछे खीचो लेफ्ट लाके खीचो पीछे वैरी गुड छोड़ दो क्लच खोड़ दो हां अगर जादा वक्त लोगे तो फिर गाड़ी की स्पीड कम हो जाएगी जब तक आप गेर चेंज करो को तब तक के वह फिर गाड़ी जटके हां तुरंट देरे तक हम क्लच दबाया रहेंगे तो हमारी गाड़ी फ्री हो जाता है तो वहां पर क्या होता है ना कि फिर जटके मारके बंद हो जाती है अगर फ़र्स्ट गेर की स्पीड टेंट टूटी सेकंड की टूटी तो आपने अगर स्पीड बढ़ाया 20 प्लस गया उपर फिर क्लच दबाया गेर डाला तो क्लच दबाके गेर डालने का जो प्रसेजर है दो से तीन सेकंड में अगर आपने ज्यादा समय ले लिया तो जब हम क्लच पूरा दबा लेते तो वहां पर इंजिन फ्री हो जाता है तो जो स्पीड है फिर जब तक आप क्लच रिलीस करोगे त ताकी उनको यह कंफ़र्म हो जाये कि घुल से कोई कर निकल रही है है कि वेरी गुद्ध बहुत बड़या बंबट जीतना अप लेफ्ट था ट्यूंगई उतना शेफ रहोगे क्लिव दखकोज़gt गारेब और लेफ्ट आजो गट और थोड़ा लेफ्ट आजाओ वेरी गुड़ और लेफ्ट आओ देरे देरे जाने दो और लेफ्ट आजाओ ये लेफ्ट में आप अपनी नजर रखो बार-बार आपकी गाड़ी राइट भाग जा रही है क्योंकि आपको लेफ्ट अपना मेंटेन करना है इनको हां दो साइकल वालों को हां अब सामने से गाड़ी या रही तो आपका राइट वाला पैर कहा आना चाहिए था आया था क्यों जब आपके सामने से दो कारे आ रही थी लेफ्ट में साइकल वाले जा रहे थे तो एक्सिल करें ब्रिक को इस्तमाल कर सकें यह घलती कभी भी मत करिएगा ब्रिक दबाना नद बाना एक अलग चीज तो नहीं हो पाता है इसलिए हमेशा हमको अपने पैर को जब भी जरुवत हो तो ब्रेक पे पहले से ले के आ जाना है और फर्स्ट और सेकेंड गेर में अगर आप एक्सेलेटर नहीं भी लेते तो भी कार आपकी बंद नहीं होगी रुकेगी नहीं दीरे दीरे स्लो मोशन में चलती रहेगी अब यह सब सिंगल रोड हैं ब्लाइंट अने से कम भी हो गई जेर माई सेकेंड कर लाइगे तब जर्क नहीं अगर आप ब्रिक ज्यादा ले तो तो जर्क लेगी अराम से जाने हो दीरे दीरे हम अगराइट काटो राइट डॉगी थाना इधर लेफ्ट टाउं देखा आपने लेफ्ट में एक कार नाली में चली गई है ठेंडेट यह होता है देख रहे हो चार पांच लोग मिलके निकाल रहे थे नजर रटी तुर गटना गटी अपना लेफ्ट रखो लेफ्ट ही रखो अरुण जी जितना आप लेफ्ट रखेंगे उतना सुरच्चित रहेंगे जाने दो धीरे धीरे गड़ स्ट्रेट जाना है हम एकदम सीधा जहां पर कोई चौरा आजा है वहां पर लॉंग हॉन ऐसे लिए पाई लैसे विया ने जाए जक्ता सब bey Sal aadna कि उसको यह को ऐखने जाती है है इना क्लजिए के से एक से दो सेकंड तक आप क्लच इस्तमाल कर सकते हो जैसे भी दो को मैंने यह ब्रिक ले लिया ले लिया बिना क्लच के गाड़ी बंद हुई नहीं हुई कुछ सेकंड के लिए हौन मारी है राइट दबा के रखो तोड़ा ब्लाइंट अन एकदम लेफ्ट आओ अब यहां पर नोटिस कर आप मैंने 50% ब्रिक दबाया देखो गाड़ी आप कहां लेके चलेगे पूरी ले गए एक डेली आप से यह गलती होती है क्या चिस तो जरूर से जादा आपने काटी ना गाड़ी बाबा को कितनी जगे चीज़ी थी निकलने के लिए दो फिट आपने कितनी जगे छोड़ी थी पांच-शे फिट फिर समझदार हैं बागी तो आप कyin बचत में आंगर में का Gary कि दो फित की जगे दो जो की होती तब क्या करते आप अप आप जोड़ते जो आप ने छोड़ी अभी यहां से राइट जा ना है सब्सक्राइब को जटके से नहीं काटते जैसे कई बार आप एक्टम पैनिक हो जाते हो ना पैनिक नहीं हो समझ रहें जितना प्यार से चलाओगे ठंडे दिमाग से चलाओगे उतना अच्छा कांफिडेंस होगा छोड़ो ब्रेक निकल गई गाड़ी अब आपने दिखो भी यहां क्या गड़ बढ़करा अरे मेरे भाई ब्रेक दबा दिया एक कलच नहीं दबाया तो माई डियर जब गाड़ी बहुत जादा स्लो हो जाती है तो कलच दबा के ब्रेक लेते हैं मेरे दोस अभी तो मैंने ये चीज़ समझाई है कि एक दो सेकंड के लिए बगर कलच के बाब ब्रेक ले सकते हो लंबा ब्रेक नहीं ले सकते हो जब यहां पर ओलड़ी गाड़ी आपकी श्लो थी और आपने बगर कलच के ब्रेक ले लिया वो भी 10% के आस पास तो गाड़ी बंद हो एक दम श्ट्रेट जाना है वाइट लाइन से सटा के रखो अपनी गाड़ी जो वाइट लाइन है लेफ्ट वाली इससे सटा के रखो गड़ वेरी गड़ अभी कार को रूख रहा है आपको यहां पर पूरा क्लच और ब्रेक इप स्टेह पर नीज़र करो और अब रिवर्स गें ढलो हो गया अब इस टीरिंग सीधा है आपका एक अगदम सीधा करो सिधा सीधा यह सीधा होता इए यह सीधा होता है एक Clay के अब चोड़도 दीर दीर इतलusalem आपनी सीधी जानी चाहिए अगर इस कार को इस गली में पीछे गली देखरी लेफ्ट एंड पर हैं इस गली में आपको इसको टेंड करना है तो इस्टेरिंग किदर काटेंगे आप तो हां लेफ्ट काट लो थोड़ा सा पहले फोड़ा सा पीछे बढ़ा हो दो-तीन मीटर ब्रेक फ पूरा है तो यही नहीं लगा आपका अब लगा है यह खड़़़़़ जिया वाज का मतलब यह था कि गर अटका हुआ था गेर पूरा नहीं लगा है अब रोको गाड़ी पूरा क्लाच और ब्रेक अब देखो अब कीछी कितना स्पेस है यह जश्ट रोड आ गया है यह देखे रोड आ गया यह पीछे तो अब अगर ज्यादा पीछी लेके जाओगे तब टन करोगे तो गाड़ी नहीं टन हो पाएगे अभी आप पहले पूरा लेफ्ट काट लो पूरा कट गया है कैसे कट गया कैसे पता चला कट गया अरुण जी आप से तेज तो लड़किया काट लेती श्टेरिंग क्यों बेस्ती करवा रहे हो आप अपनी भाई अभी भी नहीं काट पाए हो पूरा देख रहे हो कहां गूम गया दो राउंड लड़किया काट देती मेरे दोस समझ रहे हो जाओ अब ब्रेक छोड़ो एकदम दीरी दीरे हाँ पूरी लेफ्ट काटी अब देखो गाड़ी कहां जा रहे है अब सीडी करो श्टेरिंग एक राउंड और बस जाने दो अब आपने यहां माई डियर ब्रेक दबा रखा है बंद हो गई गाड़ी आपकी बुझ गया इंजन यह राइट वाला पैर घर पे रखाये कर उसको लाएं मत करो समझ रहे हैं चलो इंजन ओन कर लो जब गाड़ी आप जीरो की स्पीड में चला रहें तो यहां पे ब्रेक दबाके रखना था आपको बिना एक्सिलेटर बढ़ा रहे थे यह पीर सही से रखोंबाई भॉषब फैर सही से रखों ढंग से और थोड़ा उपर ले जाओं उपर ले जाओ थोड़ा हूं यह पेंडल को सही से पकड़ो भाई नई समझ मैं आ रहा हैं हाँ यह पोइंट होना चाहिए चलो अब जाने दो पावर ब्रेक होता है न दीरे दीरे एक दाम दीरे दीरे हाँ जाने दो और लेफ्ट काटो लेफ्ट और बस रोक लो पूरा क्लेच और ब्रेक स्टॉप बास अब इसको न्यूटल करो गाड़ी को पहले अब इस्टेरिंग किधर काटी थी? कितने राउंड काटे थे? दो राउंड तो अब दो राउंड सीधी करो अरे प्रभू भगवानी भला करे आपका भगवानी भला करे आपने वहाँ लेफ्ट काटा था ना? तो अभी सीधी करने के लिए किधर काटना था? और भी आपने किधर काट दिया? फिर बताईए जाना था मुंबई पहुंच गए आप भिहार सीडी को रो इस्टेरिंग अभी नहीं हुई बस आप कौन सा गेर डालो गेर डालो फस्ट गेर अब फॉड़ा कॉंफीुज रहते हो भाई आब पहां का सिखनल दोगे रई का सिग्नल दो Capitol व्मोण कूल माहीं सी खोशी करनी है एक्दम देर हम दिली तेरह को अगर ज่ाना हमको यन दो nova स्टेरिंग सीडी करेंगे फिर यहां से लेफ्ट काट हूँ घबराया मत करिए पैनिक मत हो एकदम कूल हो के चलाओ मैं चाहूं तो यह सारी चीज़े खुद भी कर सकता हूँ लेकिन अगर मैं इसको करूँगा तो कल को आप जब अपनी गाड़ी चलाओगे तो उस पे कौन करेगा वहाँ तो आपको 100% चीज़ों को कंट्रोल करना पड़ेगा ना इसलिए सारी चीज़े आपको खुद से करनी है और जिस साइड हम स्टेरिंग काटते हैं सीधी करना उसके अपोजेट साइड होता है यहां पर सेकंड गेर की ज़रूरत है तो फिर जब सेकंड गेर की ज़रूरत ही नहीं तो आप सेकंड गेर के बारे में सोच क्यों रहे हैं बढ़ा लीजे थोड़ा सा स्वीड फस्ट सीधी करो बच्चे हैं सामने ध्यान रखना राइट रखो गाड़ी बस आराम से हां लेफ्ट का सिगनल दो गड़ और देरे देरे लेफ्ट आओ थोड़ा लेफ्ट वाली वाइट लाइन को ध्यान में रखना कि नीचे गाड़ी ना उतरे आपकी यह लाइन के अंदर ही र टेंशन में क्या होता ने कि जितनी चीजे आपको आभी रही वो भी भूल जाओगे अभी तो मैं बगल में बैठा हूं तो आपको गाइड कर दे रहा हूं कल को जब अपनी गाड़ी आप चलाओगे तो फिर आपके साथ एक्सिडेंट हो जाएगा इसलिए क्योंकि बहुत सारी चीजे गड़बड हो जाती है जितना आप कूल माइन से सीख सकते हो ना उतना टेंशन में नहीं चला पाओगे लिफ जाना है माइडियर सिग्नल दे दीजिए हां दुखो आप गड़ा नहीं बचा पाई कूद गई ना आपकी गड़ी गड़े में जाने दू एक टर्निंग पे हमारा पैर आना बहुत ज़रूरी ये ब्रेक पे और एक सिग्नल देना एक हां देना ये तीनों चीज कंपल सरी करने ही करना इसके बगर कुछ नहीं हो सकता है ठीक है आगे से फिर लेफ जाना है आपको आगे से लेफ जाना है लेफ आओ आओ यार गंदगी पे चड़ा दिया आपने अरुण जी बताइए आपको नजर नहीं आया था क्या रोड पे क्यों भाई हाँ बढ़ाईए स्पीड और बढ़ाईए क्लट्च दबाके सेकंड ग्यरृ गड़ जाने दो छोड़ो क्लच क्लच झोड़ो जाने दो स्पीड मेंटेन करो कर सामने देखो जहां पर टीपॉइंट है जहां पर उनकल निकलें राण्ट इशिट में वहां फे जाना है वहां पर आपको क्या करना है इसको हाफ क्लच और थोड़ा सा ब्रिक ताकि गाड़ी का गीर भी ना बदलना पड़ और गाड़ी कंट्रोल भी हो जाए लेफ्ट का सिग्नल दो बहुत कंफ्यूज होते हैं आप दोस्त बहुत जाद ही ब्रिक पर रख लो थोड़ा क्लच दबाओ हां बस जाने दो यहां पर क्या है ना कि आपको एक्सेलेटर की जरूरत नहीं है फूरती से सीधी करो फिर राइट का सिग्नल दो हां और वही सेम चीज हाफ क्लच हाफ ब्र अब यहां पहले को आपको फश्ट करनी की जरूरत पड़ी नहीं पड़ी क्योंकि जब आपने हाफ क्लच दबा लिया ना तो गाड़ी की स्पीड सेकेंड से फश्ट किया गई तो गाड़ी को कंट्रोल किया जा सकता है अब हां मारिए थोड़ा पहले से अलड़ करते हैं सामने तो को रिक्षे वाला है तो अब अगर आप वहां पहुंच के हां दोगे तो उसको भी थोड़ा सोचने समझने का मौका चाहिए ठीक है जाने दो दीरे दीरे राइट अखुल का यहां से लेफ जाना है सिगनल हाण राइट दबाके नहीं तो वाल में टक्रा जाएगी गाड़ी आपकी हां तन करो फिर यहां से राइट फूर्ती से राइट का सिगनल हाण गब्राना नहीं आया एकदम प्यार से हां हडब्राना नहीं है सीडी कर लो गड़ वेरी गड़ बहुत बढ़िया जाने दो सो गाइस आपने देखा अर्यूंजी को सेवन डेज हो चुका थोड़ा ही नर्बस हो जाते हैं घबरा जाते हैं एक्टम पैनिक हो जाते हैं क्योंकि ड्राइविंग सीट पर बैठने के बाद अच्छे चोका हो सोड़ जाता है वही वही मतलब थोड़ा डर आपके अंदर डर हो जाता है डरना नहीं है मैं तर बैठा हूं कंट्रोल करने के लिए और दो कंडिशन है जैसे कुछ लोग कहते हैं कि सर आप बहुत बोलते हो बहुत तो माई डियर फ्रेंट्स अगर मैं बोलूंगा नहीं तो फिर मजबूरी है मुझे खुद करना पड़ेगा क्लच ल तो इस लिए बोलना जरूरी है ताकि सारी चीजों को करें आगे से लेफ्ट लेना है थोड़ा कर लेके क्योंकि मेन होल का डगकाने सीवर चैंबर है तैर कर जाएगा तो गाइस अगर ये वीडियो आपको पसंद आता तो आप इसे लाइक करें शेर करें कमेंट बाक्स में जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा है नेक्स वीडियो में फिर मिलता हूं दोस्तों चैनल मेरा सस्क्राइब कर लीजीगा बेल आइकन दबाके नोटिप्शन आउन कर लीजीगा ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करूं वह आप सभी तक पहुंच सकें आप उससे कु अगले तो आप आ सकते हैं मेरे पास रहने खाने पीने की सारी फैसलिटीज है आप आ सकते सीख सकते हैं सेबन डेज में मैं आपको कंप्लीट करा दूगा आप आराम से जा सकते हैं जैहिन बंदे मात्रम